Bill of exchange. Now, bill of exchange is one of those chapters which will be useful to you in every sphere of accountancy. खाली अपने आप में एक चैप्टर नहीं है, ये अपने आप में एक कॉन्सेप्ट है जो कई सारे चैप्टर के साथ जुड़ा रहता है हमेशा आगे तक भी। तो अगर इसका कॉन्सेप्ट आपको क्लियर नहीं होगा तो आगे के बहुत सारे चैप्टर कहीं ना कहीं ख़राब हो जाएंगे। बिल ऑफ एक्सचेंज को थियोरेटिकली पहले स्टार्ट करते हैं। इंडिया में नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट्स एक्ट है 1881, जिसको डिफाइन किया गया है। जितने भी प्रकार के नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट्स होते हैं जैसे cheque, bill of exchange, promissory note, ये सब के सब अपने आप में इस नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट्स के अंदर आते हैं। तो bill of exchange is one of the kind of negotiable instruments. ये इंस्ट्रूमेंट्स बनाए इसलिए गए थे क्योंकि लोग कैश में डीलिंग करना कम करना चाहते थे, because cash में डीलिंग करने से चोरी होने का डर, संभालने का डर, और वही चीज़ अगर पेपर मोड में हो, आज चेक पर क्या होता है, एक रुपया लिख देते हैं तो वो 1 करोड़ का भी चेक हो सकता है, पर 1 करोड़ कैश कैरी करना इज़ वेरी हार्ड। इसलिए अपने उसको पेपर मोड में नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट्स बना दिए, यानी लोगों ने उसको मान्यता दी कि एक बिल ऑफ एक्सचेंज कागज़ के टुकड़े पर अगर साइन करके कोई आदमी लिख रहा है कि मैं उसको 1 लाख दूंगा या 10 लाख दूंगा, तो वो 10 लाख रुपया के बराबर है। It is a piece of paper but still it resembles 10 lakh rupees hard currency. तो introduction, it is a government paper in writing which acts as a medium of exchange just like the currency and can be later on converted into the liquid currency. Examples are bill of exchange, promissory note, bearer check, government bonds, draft और बहुत सारे अदर इंस्ट्रूमेंट जो बैंक के द्वारा बनाए जा सकते हैं, <clears throat> ट्रैवलर्स चेक, ये सब भी। बिल ऑफ एक्सचेंज, ये चैप्टर दो वर्ड के पीछे दौड़ेगा थियोरेटिकली, एक बिल ऑफ एक्सचेंज और दूसरा प्रोमिसरी नोट। दोनों सेम नहीं होता है, पहले तो ये क्लियर कर लीजिए, दोनों में बहुत अंतर है। पर जैसे ही आप न्यूमेरिकल सम्स में एंटर करोगे तो जो सम्स तुमको इसका पढ़ाया जा रहा है वही सारा एंट्रीज और कॉन्सेप्ट इसका भी होता है। इसलिए न्यूमेरिकल्स कभी भी प्रोमिसरी नोट पर नहीं होते हैं, न्यूमेरिकल्स हमेशा बिल ऑफ एक्सचेंज पर होते हैं। पर कभी एग्जाम में अगर न्यूमेरिकल सम्स में वो प्रोमिसरी नोट लिखकर तुमसे पूछे तो घबराना मत, तुम अपने आप से वही कहना कि ये बिल ऑफ एक्सचेंज ही है, मुझे जवाब देना आता है। तो all the answers of this becomes this, but theoretically दोनों में अंतर है। बिल ऑफ एक्सचेंज में सबसे पहला और बड़ा अंतर होता है कि उसमें 3 पार्टीज होते हैं। कितनी पार्टीज होती हैं? 3। और प्रोमिसरी नोट में सिर्फ 2 पार्टीज होते हैं। तो ये कहानी चालू हुई इन दो लोगों से जिनका नाम था डेटर और क्रेडिटर। डोंट कॉपी, सिर्फ देखिएगा।
क्रेडिटर मतलब जिसने गुड्स सेल किया और डेटर मतलब जिसने गुड्स परचेज किया। मतलब मैंने इसको सामान बेचा तो मेरे एंगल से सामने वाला बंदा डेटर और सामने वाले बंदे ने मुझसे खरीदा तो उसके लिए मैं क्रेडिटर। तो ये परचेज करने वाला बंदा और ये सेल करने वाला बंदा, इन दोनों की पढ़ाई हुई। अपने आप को सब जन इस क्लासरूम में ये मान लो, अपने सब इस क्लासरूम में क्रेडिटर हैं, तो ये कोई थर्ड पर्सन है। अपने अगर इसको सामान बेचे, सेल किए दस लाख रुपया का, और ये मेरे को बोला कि ये पेमेंट कर देगा आज नहीं तो कल, एक महीने दो महीने बाद, तो उस दो महीने के लिए मैं वेट ज़रूर करूँगा, पर एक डॉक्यूमेंट से साइन करवाऊँगा जिससे ये प्रूफ रहे कि दो महीने बाद सामने वाला बंदा मेरे को दस लाख रुपया दे रहा है। क्योंकि देखो कलयुग है, वर्बली कोई आदमी अग्री भी कर देगा तो कल मुकर गया तो मैं क्या करूँगा, इसलिए हर बात लिखित होनी चाहिए। तो मैंने इन राइटिंग इसके ऊपर एक बिल ड्रॉ किया। क्या ड्रॉ किया? तो इसलिए मेरे को बोलते हैं ड्रॉअर। सामने वाले बंदे के पास बिल जब गया तो उसने बिल को एक्सेप्ट कर लिया, इसलिए इसको बोलते हैं ड्रॉई। तो drawer is the person who draws the bill and drawee is the person on whom the bill is drawn which later on accepts it's. जब तक ये बिल को एक्सेप्ट करके मेरे को रिटर्न नहीं कर दे तब तक इस प्रक्रिया का कोई मुकाम नहीं है। बकवास है, bills of exchange बना ही नहीं। bills of exchange भरने के लिए बिल का ड्रॉ होना जरूरी है और ड्रॉ होने के बाद उसका एक्सेप्ट होना जरूरी है। ड्रॉ करने वाला बंदा क्या कहलाता है बेटा? जिस पर ड्रॉ किया जाए वो क्या कहलाता है? जो बिल एक्सेप्ट करे वो ड्रॉई, सब सेम, एक्सेप्ट करने वाला भी ड्रॉइंग, और एक्सेप्ट करके वो बिल को मेरे को रिटर्न कर देता है ताकि मेरे पास डॉक्यूमेंट रहे प्रूफ का कि भैया मैं तुमसे दस लाख पाऊंगा। अब दो महीने का बिल है तो मैं दो महीना वेट करूंगा, दो महीने बाद मैं तुम्हारे घर जाऊंगा, तुमको बिल दिखाऊंगा और तुम आराम से मेरे को पैसा दे दोगे इन द नॉर्मल सिनेरियो। इसलिए bills of exchange के पार्टीज, एक आदमी ड्रॉ करने वाला, एक आदमी जिसके ऊपर ड्रॉ किया जाए, और तीसरा आदमी कहलाता है payee. Payee means the person who will receive the payment of the bill. सब डेफिनेशन लिखा हुआ है, चिंता मत करिए। Payee means the person who will receive the payment of the bill. तो आप सोचेंगे सर पेमेंट तो ड्रॉई को ही मिल रहा है, मिल रहा है, मैं भी मान रहा हूं, पर अगर इस ड्रॉई ने इस दौरान किसी मिस्टर एक्स को ये बिल इंडोर्स कर दिया तो पैसा फिर किसको मिलेगा? सॉरी, अपने लोग अगर किसी को पैसा इंडोर्स कर दिए तो फिर ये पैसा किसको मिलेगा? थर्ड पार्टी एक्स को मिलेगा। तब ड्रॉ, ड्रॉई और पेई तीन पार्टी हो जाएंगे। तो नॉर्मली जब सवाल पूछा जाए तो एक bills of exchange में कितनी पार्टीज होती है बेटा? तीन, नाम, ड्रॉर, ड्रॉई, पे। दूसरा सवाल, can payee and drawer be the same person? सवाल है कैन, जवाब होगा यस, क्योंकि अगर ये बिल मैं किसी और को नहीं दूं तो ये बिल मेरे पास होगा, मैं इससे जब पैसा लेने जाऊंगा तो पैसा मुझको मिलेगा। इसलिए drawer and payee may be same person, but the word is may be. अगर सवाल हो will always drawer and payee be the same person, आप बोलेंगे नहीं sir, drawer and payee is not always the same person, they may be और they may not be the same person. पर फिर भी तीन पार्टीज होते हैं, ड्रॉर, ड्रॉई और पेई। इंडोर्सर विंडोर्सर को parties to a bill of exchange कभी मत बोल देना। ये सारा डेफिनेशन पहले यहां से रीड करिए आप लोग। <clears throat> नेक्स्ट पेज में इंपॉर्टेंट टर्म्स में आइए। Payee means the person who is last holding the bill and who is receiving the money. Endorser means the person who has transferred the bill, पर endorsee means the person who has received the bill through transfer. मैंने अगर ट्रांसफर किया तो मैं इंडोर्सर, मैंने जिसको ट्रांसफर किया सामने वाला बंदा जिसको मिला वो बंदा कहलाएगा इंडोर्सी। बिल ऑनर होना उसका मतलब उसका मान रखना, मान रखने का मतलब पैसा दिया गया कि नहीं दिया गया। तो डिसऑनर का मतलब क्या हुआ? बिल का मान नहीं रखना मतलब पैसा नहीं दिया गया। ऑनर का दूसरा वर्ड होता है बिल is met. तो अगर कभी ऐसी लाइन आए द बिल is paid या बिल is honoured या बिल is met, तीनों का मतलब एक ही है, पैसा दिया जा रहा है। रीड कर लीजिए डी और ई। बिल्स रिसीवेबल और बिल्स पेएबल का कैरेक्टरिस्टिक, ये करंट असेट है, ये करंट लायबिलिटी है, दोनों ही पर्सनल अकाउंट है। और बिल रिसीवेबल ड्रॉर यूज करता है और बिल्स पेएबल ड्रॉई यूज करता है। यहाँ पे इंडोर्सर और इंडोर्सी क्यों लिखा हुआ है? जब मैं किसी को बिल दे दूंगा तो मैं इंडोर्सर, तो मेरा बिल्स रिसीवेबल कट जाएगा, इसलिए मैं भी यूज कर सकता हूं। जब ये बिल इंडोर्सी को मिलेगा तो वो उसके घर में भी पहुंचेगा तो बिल्स रिसीवेबल ही, इसलिए bills receivable can be used by three persons, drawer, endorser and endorsee. Noting charges बाद में आते हैं। यहां तक सब साथ हैं नो? इस स्टोरी पर वापस आइए। जिस दिन हम लोग सब ड्रॉर है इस क्लासरूम में, हमने दस लाख का सामान दिया इसको, ये मेरे को दो महीना बाद पैसा देगा। किसको गरज है पैसा पाने का?
मेरे को। फील द वर्ड, ड्रॉर को। इन दुनिया में एक ही रिवाज है भाई, जिसको गरज होता है वो पैसा माँगता है। यानी अगर मैं पैसा पाता हूँ तो आपको देने का हड़बड़ी नहीं रहेगा, मुझे मांगना पड़ेगा, ये दुनिया का रिवाज है। तो ड्रॉर गरजू पार्टी, जिसको गरज हो वो कौन सा पार्टी? गरजू। हमेशा गरजू पार्टी बिल ड्रॉ करता है, हमेशा गरजू पार्टी बिल ड्रॉ करता है, याद रखने के लिए। तो गरज मेरे को है भाई, इसलिए ड्रॉर जो पर्सन गर्ज में है, जिसके ऊपर ड्रॉ करेगा उसको देने वाला है, वो हमेशा टेंशन फ्री रहेगा, वो एक्सेप्ट करके मेरे को रिटर्न कर देगा। सवाल बना, who draws the bill? Drawer, ये तो अपने को पता है। द रीजन इज, बिल को पहले बनाना पड़ता है, कागज में लिखना पड़ता है, वो सारा लिखने का काम भी जो है ना ड्रॉ ही नहीं करेगा। ड्रॉई सिर्फ सिग्नेचर ऑटोग्राफ की तरह देगा। वो बड़ा आदमी भाई, उसको तो पैसा देना है, टेंशन थोड़ी है, इसलिए सारा मेहनत ये करेगा, लिखेगा, उसके ऊपर नोट स्टैंप लगाएगा, लगा करके इसके साथ सिर्फ जाएगा, प्यार से बोलेगा सर साइन कर दीजिए, बहुत बड़ा बात है, मतलब इतना इज्जत देना पड़ेगा इसको। तो इसीलिए बोलते हैं ड्रॉ। ड्रॉ करना मतलब बिल को बनाना, इसको सिर्फ साइन करना है। साइन करने की प्रक्रिया को क्या बोलते हैं? एक्सेप्ट करना। अब इंग्लिश में एक्सेप्ट का मतलब क्या होता है? नॉर्मली लेना। यहाँ एक्सेप्ट का मतलब लेना नहीं है, यहाँ पे एक्सेप्ट करने का मतलब है साइन करके लायबिलिटी अंडरटेक करना। तो जो बिल एक्सेप्ट करता है उसके पास कुछ आ नहीं रहा है, उसके घर से पैसा जाएगा दो महीने बाद, he is undertaking a liability. क्या वर्ड बोलते हैं? अ लायबिलिटी। अच्छा, इसी में आते हैं प्रोमिसरी नोट समझाने के लिए। आ, हम लोग सबने कुछ सामान बेचा इस बंदे को, ये बहुत ही भला आदमी है, ये खुद मेरे पास चल कर आया। ड्रॉई बोला सर लीजिए, ये मैंने खुद ही बना दिया है प्रोमिसरी नोट, ये मैं आपको बना करके दे दे रहा हूं। ये प्रोमिसरी नोट किस डायरेक्शन में आ रहा है ध्यान दो, ड्रॉई बना रहा है, ड्रॉई बना करके इसको दे दे रहा है, इसलिए ड्रॉई को मेकर ऑफ प्रोमिसरी नोट बोलते हैं, क्योंकि इस बार बनाने का काम कौन कर रहा है? ड्रॉइंग। bills of exchange के अंदर में ऊपर आपने डायग्राम देख ही लिया है, ड्रॉर bills of exchange इसके ऊपर बनाता है, ये एक्सेप्ट करके खाली मेरे को रिटर्न कर देता है। तो bills of exchange का डायग्राम में ये बनाया, पर प्रोमिसरी नोट में कौन बनाया? ये, इसलिए इसको बोलते हैं मेकर। क्या बोलते हैं वर्ड? मेकर। ड्रॉ ड्रॉइंग नहीं बोलकर मेकर ही बोल सकते हैं। ये प्रोमिसरी नोट इसको दे देता है, इसमें लिखता है I promise to पे इतना रुपया आफ्टर टू मंथ्स, मतलब भला इंसान प्रोमिसरी नोट बनाता है और कलयुग का इंसान bills of exchange बनाता है। अब तुम खुद बताओ नेचुरली क्या बनेगा? दस में से नौ बार bills of exchange और एक एक्सेप्शनल केस में प्रोमिसरी नोट, तो ये एक्सेप्शन है। इसलिए प्रोमिसरी नोट के दो पार्टीज होते हैं, एक बनाने वाला, इस बार बनाने वाला चेंज हो गया है, एक बनाने वाला और एक जिसको पैसा मिलेगा। इसलिए theoretically maker and payee, maker and payee. यहाँ देखिए bills of exchange में there are three parties and there are two parties. Read करिएगा पांच नंबर पॉइंट।